सेक्स एंड फोर प्ले के वारे में मैं आज आपको बताऊंगा लोक समझते हैं कि शेक्स मतलब इंटर K educación मतलब लिंग का युनी में प्रवेश करना और उसको सेक्स समझते हैं और उसके पहले जो होता है वह दिशक्षा और बाद में जो होता है वह आफ्टर प्ले या आउट प्ले फिरर जो वो उसको कहा जाता है कि इंटर कॉर्स मतलब अंदर लिंका प्रवेश्च करने के पहले जो भी किया जाता है उसको बोलते है फोर प्ले और वह इंपोर्टन क्यों है क्योंकि हो सकता है कि आपको सेक्स करना भी नहीं है सेक्स करने की जगह भी नहीं है, मगर आप फोर प्ले कर सकते हो, और उसमें सेक्स इतने अनन ले सकते हो, हो सकता है कि आपका सेक्स करने का इंटेंशन ही नहीं है, सिर्फ फोर प्ले करने का इंटेंशन है, उसमें अनन लेने का है, मतलब सेक्स करना ये अपने दिमाग में भी स्जाइने की नहीं है यहाँ भी मिले वहां यंटरकोस पॉसिबल नहीं है तो फिले कर लिया और बार में फ्री हो गए यह वी बहुए तो rij इसका मतलब इंट्रकोस करना इसा जरूरी नहीं है विले यह एक एक्टिविटी होती यह कि जो sex के पहले की जाती है सिर्व आप 4play करते हो और अच्छी दर से 4play करते हो तो sex इतना ही आनंद उसमें आ सकता है बहुत बड़ा आनंद आ सकता है कोई जरूजने की sexy करना है और उसमें आनंद आएगा 4-play में क्या होता है, 4-play में बहुत सारे physiological और physical changes होते हैं body में, बहुत सारे changes body में होते हैं, और उसका जो आनन आता है, वो आनन बहुत बढ़ा important है, मतलब वो actually sex करने से भी जादा हो सकता है, इतना जादा वो important है कि जो physical और physiological changes, मतलब शारिरिक या functional changes जो body में होते हैं उस समय, बहुत जादा हो जाते है 4-play में और उसमें जो आनन होता है, वो actually intercourse से भी बहुत जादा होता है, 4-play में भावनिक दुष्टया, भावनिक तासे बहुत आत्मियता तहरुती, भावनिक आत्मियता बोल सकते हैं partner के साथ में, और sex भी नहीं किया, तभी भी बहुत जादा close जाने साथ है, मतलब बहुत जूड जाते हैं एक दूसरे से 4-play में, और sex के बाद में भी बहुत एक भावनिक आत्मियता बने रहती है, यदि 4-play आप करते हैं, उसका इतना जादा महतु है, यदि आप relationship में नहीं हो, और सिर्फ एक साथ में आये हो, और sex करने की इच्छा ह या कोई stranger से भी sex कर रहे हैं, तभी भी 4-play important है, मतलब समझे एक stranger उसके आत्मे आपने 4-play कर लिया, और उसके साथ में भी उसमें बहुत sex में मजा आएंगा, और एक आत्मियता निर्मान हो सकती है, तो stranger से भी जब sex करते हैं, तो 4-play करना ज़रूरी है, बहुत सारे लोग ऐ विष्या के पास में जाते हैं, उसको कोई interest ने रहता है, बोलती चलो जल्दी जल्दी sex करो, जल्दी कपड़े उतारो, जल्दी sex करो, जल्दी यह उनी में प्रविश करो link का, अच्छा, कटर होता नहीं है, चलो आप काम में नहीं है, कुछ काम के नहीं है, चलो वाजय हो है वे चलो जल्दी इंट्रकोस करो जल्दी बाजी हो जाओ तो सेक्स करना ही नहीं है फोरपले से एक बांडिंग बन जाता है आत्मियता बन जाती है अच्छी रिलेशन्शिप हो जाती है और बहुत ज्यादा यह हो सकता है मतलब बहुत ज्यादा अराउजल करता है सेक्शल अराउजल बहुत ज्यादा करता है क्या होता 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 है कि बहुत ज्यादा एक्टिविटी होती है हार्ट रेट बढ़ता है पल्स रेट जो है नाड़ी वह बढ़ जात तरफ यह उसके साथ साथ ब्लड बेशर भी बढ़ए जात अपने प्राइवेट पार्क तरफ जो खुन की नलियां बहती है मतलब जाती है जैता होती है उसमें ज्यादा कुन भेना चालो जाता है वह झालो होगा तो ज्यादा हीट उसमें तैहरु होती है वो organs बड़े हो जाते हैं, erection आता है, कठरता आती है ladies में भी जब four play करते हैं तो ज़्यादा blood vessels, clitoris के तरफ, vagina के तरफ जाएगा, पुरुश में penis के तरफ बहुत ज़्यादा blood flow जाएगा और वो बड़े हो सकते हैं, मतलब फुल सकते हैं, फुल जाते हैं, और बहुत हीड उसमें आजाते हैं, गरम मतलब हो जाते हैं, ऐसा हाथ लगा के देखा, तो गरम होते हैं आपको नज़र आएगे, कि फीलिंग होंगा गरम होए ऐसा, four play में बहुत ज़्यादा blood supply, breast के तरफ मतलब stun के तरफ जाता है, नीपल्स जो है, उसके तरफ जाता है blood flow और वह भी फुल जाते हैं, और उसमें भी वह लेडी को या जेंड्स को दोनों के भी बहुत अच्छा लगता है four play करने में, four play में वजयना के तरफ बहुत जादा blood flow हो जाता है और lubrication होता है, squirting बोलते हैं उसको, four play में squirting जादा हो जाता है, बहुत जादा पानी छुटता है, तो होता गया है कि लेडी की जो नीचे का पूरा जो हिस्सा है वो बीदला हो जाता है, चिपचिपआ हो जाता है, चिपचिपआ पाने छुटता है, जिससे लिंग का प्रवेश अंदर होने में काफी अच्छी मंदद होती है, साहत होती है, तो वो होना बहुत जरूरी है, और four play में काफी ज्यादा excitement आता है, तो फिर क्या होता है कि intercourse जब अध्य करते है तो चरम सिमा जो है, और टी चरम सेमा शेक्स के ढुठुचत सिमा जो यह फिर जल्दी आजाएगी, बीद्या हो ठ Vienna और झसाएगे, 분들은 लाट रहत को जो चरम पले कमसे कम दस से पंदनारा मिनीड उना जरूई है कि सब बात के प्रॉब्लेम जो हूंगे नहीं और दोनों को तुरपती भी आज़े आपके लिस में वह नहीं और वो उसका अंतिम उदिश्ट भी नहीं होंगा और वैसा भी फोर्प्ले कर सकता है तो इसका इसा मतलब नहीं कि फोर्प्ले करें इसका मतलब सेक्स कर नहीं है ऐसा कोई ज़रूरी नहीं और फोर्प्ले कहीं भी किया जा सकता है इंट्रकोस नहीं हो सकता है शोने की जगवी नहीं है इंटर को जगवी ने में और वहाँ आनद मिल सकता है कभी कभी है सब्सक्रोड कि फॉरप्ले में श्यू है मेट मेंडर करना है उसकता है आपको इसा मालू है कि आप दिन के आखहिं में सिज्ट करने harm 你 होसकता है कि दिन उस्का अपनी नइन था कि वो भी उसको भी उत्सुकता आएंगी और फिरेट राइगी ë्स हो जायगी मालून है। यह अपने सब्सक्रेट्राइब अपने अपने बारेमें उसता है आपने सक判 कर था ओट और वो भी फिर आपकी वीचार करना चालू करेगे तो मैंस फिर वह सभीखी लिखना घ्स Mission कर रहे वाट्साप कर रहे और उसको सुबह से उसको एक यह हिंट दे रहे कि रात को करना है तो हो सकता है कि आप रिलेशन्शिप में हो पार्टनर्शिप में हो पार्टनर है तो हो सकता है कि आप शाम को इनवाइट करेंगे डिनर के लिए पाटी के लिए ड्रिंक्स के लिए साथ में बैटेंगे गफ्षप करेंगे और हो सकता है कि इंडरकूस के तैयरी करेंगे या साथ में आने के तैयरी करेंगे तो साथ में ड्रिंक्स लेना या साथ में डीनर करना या बातचीत करना वो भी एक हो सकता है हो सकता है कि जब आप सेक्स करते हो तो कुछ music on है कुछ sex tunes on है वह सकता है हो सकता है कि आप actually sex करने के पहले कुछ romantic song लगाते हो dance करते हो और उसमें कि उसे को excite करते हो तो वह पॉसिबल है यह से बहुत सारे जो इलाज है कि वह आप करते हैं तो वह फोर प्ले में उसकी इंति क कर सकते कि पोर प्ले में मजाने के लिए अवापका नवथ्य तायर कर सकते हैं आपका बीड्य एपकी घटट शीट वुडे आप उसको जोगी अच्छा लगता है अपने partner को तो चॉकले लेit से या कुछ जोगी अच्छा लगता है उसको खाने के लिए उसको वहां रखते हैं बेड़ के ऊपर कोई केक है इसक्रीम है जो भी उसको अच्छा लगता है जिससे उसको ऐसा लगेंगा कि नहीं मेरा पार्टनर में केर करता है करते हैं और अपने को खुद को मालूब होना चाहिए और आपने वह बताना चाहिए पार्टनर को कि मेरे बॉड़ी पार्ट्स ही है और पार्टनर पूछना जी कि आपके बॉड़ी पार्ट्स कों से है कि जहां टुण करते हैं चाहां मसाज करते हैं टिकलींग करते हैं वाइब्रेट करते हैं तो आपको बहुत मज़ा आ जाएंगा तो वो इरोजिन्स जोन की मालूमात होनी चाहिए बूक्या होते हैं और आपको excitement कहां आता है माम मसाज करना कि सींग करना ये जैसे पेनाइल जो आप करती हैं फिर फिर याप वेक्यूम से इसके इसके आप इस्तेमाल कर सकते हैं पुछ जा या फिर लगाते है तो सेंसेशन कम होता है ज्यादा समय तक आप का फिर भाद में सेक्स चलेगा आप शौवर ले सकते हैं दोनों मिलाके और शौवर लेना सांतने शौवर लेना एक डुसरे को एक्साइट करना वो भी एक अच्छे फूर्पले का पांट हो सकता है जो है वह बहुत लोगों को अच्छा लगता है तो ओरल सेग्स में जो लिंग है पुरुषका पेनिस जो है एक उसका हिस्सा है तो मोग पूछते की क्या इसा है आपका पार्टनर तैयर नहीं फॉर बिए करने के लिए तो उसका पातचीत करने पड़ेँ उसका इंट्रेस्ट है वह पूछना पड़ेगी क्या है कि वहां गिलनापन नहीं आएंगा मतलब डिश्चार्ज नहीं रहेगा भजायन लूब्रीकेशन नहीं रहेगा फिर प्रॉब्लम आएगा इसलिए पहले बात्चीत करना एक्साइट करना डांस करना मुजिक सुनना मतलब बताया वो सब करते हैं तो डिफिनेटली पाटनर को एक्साइटमेंट आ जाएंगा और उसने कितना भी बोला कि मुझे फोर प्ले में इंट्रेस्ट नहीं है तभी फोर प्ले करना ज़रूरी है रूम में स्प्रे मारना बाडी स्प्रे करना फिर मुझ जो है मतलब खाना का कि आप बेड़ पर जाते हो तो लहसून का मतलब गा यह करते हैं और तो उससे भी पार्टनर हो काफी excitement आ सकती है तो सब्सक्राइब करते हैं तो ले करने के पहले बहुत जरूरी है जरूरी है झाल झाल